नमस्कार दोस्तों रोज आपके पहले वीडियो डिटोरियुट में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ राम के स्पटेल और आज हम मैं आपको सिखाऊंगा बैदिक मेहत के कुछ सूत्र जिसमें हम आज सीखेंगे डोजिंग टेवल्स अप्टू हंड्रेड इन डोजिंग टेवल्स का मतलब होता है कि जैसे किसी ने आपसे पूछा कि 12 मिंट्टू 7 या 12 सत्य कितना होता है तो आप इसको गुड़ां करते हैं एक सिंपल विधी आपको जिसे याद होते हैं तो आप संद बोल देते हैं लेकि एक बैदिक मेर्क में बहुत ही आसान तरीका है इसको निकाल लेगा तो इसको बस आपको किबल एक चीज का याद रखना है जब भी कोई mind calculation करते हैं तो हम इसा लेब टू राइट करें क्योंकि हम जो बोलते हैं वो लेब टू राइट ही बोलते हैं हम इसको जैसे 12 है 12 है इ एक दो ही बढ़ेंगे मतलब left to right तो सेम तिंग यसे ही इसमें भी जो calculation होता है वो left to right होता है तो आप देखेंगे जैसा कि तो 12 तो आपको इसमें क्या करना होता है कि पहले आपको लेफ डिजिट को लिना होता है और जिसके साथ आपको पूछा जा रहा है उसके साथ बुराँ करना सबता है यहां पर हमारा नंबर क्या है साथ 12 7 तो 1 x 7 और चुकि यह दाइक आंख है दो अंकों में हमारा आंसर आने वाला है उत्तर आने वाला है तो एक जिरू हम रख देंगे तो हमारा बन जाएगा सत्तर अब हमारा दूसरा आंक को बचा अब उसका भी गुणा हम साथ के साथ करेंगे तो बारा साथ दूनी चुदा सो उसको हम नीचे देख देंगे और उसको हम आपस में जोड़ देंगे तो आप जानते हैं इसका आंसर साथ एक आट और एक चार चौरासी ऐसे ही हम दूसरा उधारन लेते हैं साहरा आप आप बता दें किसी ने आपसे बूचा 35 तो इसका आप बढ़ी असनी चानस पता देगी आप सुक क्या करना है आपको आपको लेप्ट इक लेना है पहले लेप्ट इट हमारे के क्या है थरी और थरी को स्षै के साथ कुणा करना है तो च्छै त्रीट 18 या 18 ता आप अटारा लिख रिख दिगी अब चूकर हम पस द चेपंचे 30 उसको निच्छे दिख लीजिए और दुनों को जोड़ दीजिए बस आप कांसर हो गया तो देखे 0, 8, 3, 11 और एक केरी हो गया तो 210 या इसको भी आप थोड़ी प्रेक्टिस के बाद left to right कर सकते हैं एक और उधान दौर इसको समझते हैं जैसे आप से किसी में पूछा कि 62, 3 जा तो बड़ा ही इसका अपतर होगा आपको अपसादी बता पाएं आप लोग बड़ी असानी से इसको बता पाएंगे तो पहले हमें क्या करना है हमें left hand के digit को लेना है तो पहले digit क्य हमारा 6 इसको 3 के साथ गुणा करना है तो क्या आएगा 18 रेक 0 लिख लेना है पर ऐसे ही इसको दूसरे digit को लेना है इसको 3 के साथ करना है गुणा तो 6 होती है 6 इसको लिख लिए वह आपके वास उत्तर आ गया दूनों को जोड़ देना है तो 186 हो गया done